जैसे कि आप लोगों ने देखा था कि मैं आपकी बहन की शादी की वीडियोस आपके साथ शेयर कर रही हूँ और हमें इतनी रस्मों की नॉलेज भी नहीं है और हमारे लिए मेमोरी कलेक्ट हो जाए और हमें भी मालूम पड़े भविष्य में कि हमारे यहाँ कौन कौन सी रस्में होती है, क्योंकि ग्रामीण एरिया में तो सारी रस्में होती है। जब हम लोग बाज़ार सिटी में पहुँच जाते हैं तो इतनी रस्मों का हमें मालूम नहीं रहता और हमारी एज में आके हमें उतना नॉलेज नहीं है। तो यहाँ पर ये हो रही है, जो लड़का होता है, दूल्हा होता है, उसका जो फूफा जी होते हैं, वो जो सवासी करते हैं, उसको यहाँ पे लास्ट में रेडी किया जाता है। जो भी नेक सामान होता है वो इनको दिया जाएगा। तो इनको देख सकते हो, बुआ दोनों तीनों बुआओं ने मिलके इनको परेशान करी, लेकिन वो बाबा जी बिल्कुल अच्छे से बैठे। वो बोले तुम जो करना है वो कर लो, हम मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो बुआ जी वगैरह ने यहाँ पे उनका मेकअप कर दिया, उनको बिछी वगैरह बना दिए। जो भी यहाँ पे जो भी सामान यूज़ कर रहे हैं वो, वो खुद ही लेके जाएंगे और ये सामान जो होगा उनकी वाइफ के लिए होगा। तो हमारे यहाँ इस तरीके से होता है, कुछ कुछ जगह पे होता है, कुछ कुछ जगह पे नहीं होता। हमारे यहाँ होता है, लेकिन ये जस्ट फ़न के तौर पे किया जाता है, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई बुरा मान जाए। वो अंकल भी बहुत खुश है, वो बोल रहे हैं कि आपको जो करना है आराम से करो। यहाँ तक कि अंकल को नेल पेंट वगैरह, मावर वगैरह सब कुछ लगाया गया था। और ये बीच वाली बुआ उनको साड़ी पहना रही हैं। हमारे यहाँ इस तरीके से होता है। आप लोग बताना कि आप लोग के यहाँ पे होता है या नहीं होता है। तो यहाँ पर इनको रेडी कर दिया है और बहुत ज़्यादा हंस रहे थे वो बाबा जी भी बहुत ज़्यादा हंस रहे थे, जो लड़की के फूफा जी थे बहुत ज़्यादा हंस रहे थे। बोलते मुझे इतनी अच्छी समधिनी मिली है, क्योंकि बुआ वगैरह उनकी समधिन हुई तो उनको अच्छे से रेडी कर दिया है। और फिर लास्ट में इन लोगों ने उन बाबा जी के साथ फ़ोटो भी खिंचवाया था। और यहाँ पे चल रही है जूता छुपा लिए हैं छोटी वाली साली ने, मतलब मनु ने जूते छुपाए जो कि पूरी रात सोई हुई थी, अब सुबह उठ के जूते छुपा लिए, ये देखिए। और यहाँ पे इन्होंने नेग मांगा है इक्कीस हज़ार का। बोल रही थी जिया जी आपने अभी तक मुझे कुछ अच्छा सा नेग नहीं दिया है, हम दोनों को अब अच्छा सा नेग दीजिएगा। तो यहाँ पर शायद उन लोगों ने ग्यारह हज़ार रुपये इन लोगों को देखे गए थे जूता छुपाई में। तो यहाँ पर इन लोगों की सारी रस्में ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी हैं। और यहाँ पे मनु भी बहुत ज़्यादा खुश थी क्योंकि उसको भी अच्छा सा सा नेक मिल गया था, मनु और रजनी दोनों को। रजनी कुछ काम से बाहर गई थी, मतलब और कहीं गई थी, इस वजह से यहाँ पर नहीं है। अब आ गई है सबसे मुश्किल घड़ी, जहाँ पर लड़की की विदाई होती है। और मेरी बहन ने पिछले दो दिन से वो कंटिन्यू रो रही है, उसकी रो रो कर हालत ख़राब हो गई है। भगवान पता नहीं ऐसे रीति रिवाज क्यों बनाते हैं जहाँ पे एक लड़की को अपना घर छोड़कर जाना पड़ता है, अपने माँ बाप को छोड़ के आना कितना मुश्किल होता है, वो बता नहीं सकती है। तो यहाँ पर मम्मी से जो जब लग के रो रही थी वो, तो मैं मैं बोल नहीं पा रही हूँ कैसा फील हो रहा था उस टाइम पर। मैंने जब शादी के बाद ये क्लिप्स देखी थी तब भी मेरे को बहुत ज़ोर से रोना आ गया था, क्योंकि जो मेरी बहन है ना, उसने हमेशा मेरा तो मतलब बैकबोन की तरह है, उसने हमेशा मुझे सपोर्ट किया है। और पापा मम्मी के लिए वो कभी लड़का लड़की थी नहीं, हमेशा लड़के की भूमिका निभाई है। जो काम भाई नहीं कर सकता, भाई को इतना नहीं बोल सकते थे, वो सारे लड़कों वाले काम इसने किए। मेरे जाने के बाद पापा मम्मी को इतना फील नहीं हुआ होगा क्योंकि ये है, लेकिन इसके जाने के बाद पापा मम्मी बिल्कुल टूट जाएंगे। और मैंने कभी अपने पापा को रोते हुए नहीं देखा, सिर्फ दो बार रोते हुए देखा लाइफ में।
एक मेरी विदाई के टाइम पे और बहन की विदाई के टाइम पे। इससे पहले भी विदाई होने से पहले पापा रो रहे थे और हम सबको छोड़ के दूर चले गए थे, बता नहीं रहे थे, लेकिन मैंने उनको देखा था रोते हुए। और यहाँ पर सबसे इमोशनल होता है, पता नहीं भगवान ऐसे रिचुअल क्यों बनाता है जहाँ पर एक लड़की को अपने माँ बाप छोड़ के जाना होता है। तो बहन का तो रो रो के बुरा हाल हो रखा था और यहाँ पर आ गया है मेरा भाई। ये वीडियो किसी और ने बनाई थी, मैंने नहीं बनाई थी। तो भाई भी इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा रो रहा है क्योंकि पापा का सपोर्ट सिस्टम जितना भाई नहीं है उतना ज़्यादा बहन है। ये दादाजी भी रो रहे हैं क्योंकि दादाजी भी को अगर थोड़ी सी प्रॉब्लम होती थी वो बोल देते थे कि भावना ये रेखा ये करना है, तो वो पटाख से उनके पास पहुंच जाती थी और उनको हमेशा सपोर्ट करती थी। ऐसी रीति रिवाज भगवान नहीं बनाने चाहिए कि एक लड़की को अपने माँ बाप को छोड़ के जाना पड़ता है। जब मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ तब भी मेरे से रुका नहीं जा रहा है, आंसू आ रहे हैं। और यहाँ पे जो फूफा जी होते हैं वो उसको लेके जा रहे हैं। ये है वो गई है बहन की विदाई। इस टाइम पे देख सकते हो, इस टाइम पे ऐसा कोई नहीं था जो रो नहीं रहा हो भगवान। तो यहाँ पे बहन की विदाई हो गई है। इसके बाद तो मैं मैं कुछ नहीं बोल सकती, भगवान ऐसा क्यों होता है। मैं, मेरे पास वर्ड्स नहीं है बोलने के लिए। बस भगवान से हमेशा यही प्रार्थना करती हूँ, भगवान उसकी नई लाइफ की शुरुआत हो रही जो कि बहुत अच्छी हो, हमेशा खुश रहे, खुशियों से उसका घर हमेशा भरा रहे, उसको कभी भी किसी भी चीज़ की थोड़ी सी भी कष्ट ना हो। बस यही प्रार्थना कर सकते हो अपनी बहन के लिए, वो हमेशा खुश रहे, उसको दुनिया की हर एक खुशी मिले, क्योंकि वो उसकी लाइफ की नई शुरुआत है। तो भगवान उसको अपना आशीर्वाद हमेशा बनाए रखा, दोनों की जोड़ी हमेशा सलामत रखना और उनकी लाइफ में हर एक वो खुशी दे जो वो चाहते हैं, सब कुछ अच्छा अच्छा हो।